नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 24 जनवरी सोमवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान जोधपुर बीकानेर की बड़ी खबरें। पंजाब विधानसभा चुनाव के लिए नामांकन की प्रक्रिया 25 जनवरी से शुरू होगी। पंजाब के मुख्य चुनाव अधिकारी डॉक्टर एस करुणा राज ने इस बारे में जानकारी दी है। नामांकन की प्रक्रिया 25 जनवरी से लेकर 1 फरवरी तक चलेगी। 2 फरवरी को नामांकन की जांच की जाएगी और उम्मीदवारी वापस लेने की आखिरी तारीख 4 फरवरी होगी। अब एक ऐसी नई एक्सरे टेक्नोलॉजी आई है जिससे बिना आरटीपीसीआर टेस्ट किए ही ये पता लग जाएगा कि कोई व्यक्ति कोरोना संक्रमित है या नहीं। अब तक किसी व्यक्ति में कोरोना संक्रमण का पता लगाने के लिए रैपिड एंटीजन या फिर आरटीपीसीआर टेस्ट का सहारा लिया जाता है। ये तकनीक उन देशों के लिए गेम चेंजर साबित हो सकती है जिनके यहाँ आरटीपीसीआर टेस्ट की कमी है। कोरोना की जांच करने वाली इस नई एक्सरे तकनीक को यूनिवर्सिटी ऑफ वेस्ट स्कॉटलैंड के वैज्ञानिकों प्रोफेसर नईम रमजान और गैब्रियल ओकोलो और डॉक्टर स्टामोस कैस्टिगेसनिस ने विकसित किया है। केंद्रीय शहरी विकास मंत्री हरदीप पुरी ने कहा कि सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट का पहला चरण पूरा हो चुका है। अब नजरें नए संसद भवन पर हैं। इसके लिए इसी अक्टूबर तक तैयार होने की उम्मीद है। पुरी ने रविवार को कहा कि नए संसद भवन का काम तय वक्त में पूरा कर लिया जाएगा। उम्मीद है कि इस साल का शीत सत्र उसी भवन में आयोजित होगा। पहले चरण में राजपथ के पुनर्विकास का काम चुनौतियों के बावजूद 11 महीने में पूरा किया गया। राजस्थान कैडर में तैनात आईएएस अफसरों के केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर जाने का सिलसिला जारी है। हाल ही में प्रमुख सचिव पद पर पदोन्नत हुए उन्नीस सौ अट्ठानवे बैच के आईएएस और वर्तमान में राज्यपाल के सचिव सुबीर कुमार ने भी दिल्ली की राह पकड़ ली है। कुछ दिनों पहले ही 2011 बैच के आईएएस अभिमन्यु कुमार केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर जा चुके हैं। सुबीर कुमार के केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर दिल्ली जाने के आवेदन पर राज्य सरकार ने अनापत्ति प्रमाण पत्र जारी कर दिया है। अब सुबीर अपनी नई नियुक्ति का इंतजार कर रहे हैं। केंद्र सरकार के कर्मचारियों को जल्दी ही नए साल का बम्पर तोहफा मिलने जा रहा है। जानकारी के मुताबिक केंद्र सरकार इन कर्मचारियों के 18 महीने के पेंडिंग डीए को जल्द क्लियर करने वाली है। महंगाई भत्ते के एरियर पर केंद्रीय कैबिनेट की अगली बैठक में फैसला हो सकता है। अगर 18 महीने का पेंडिंग डीए का भुगतान किया गया तो कई सरकारी कर्मचारियों के खाते में 2 लाख रुपए से भी ज़्यादा मिल सकते हैं। हवाई सफर से लेकर कई अस्पतालों में इलाज तक के लिए कोरोना वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट जरूरी हो गया है। इसके लिए लोगों को या तो सर्टिफिकेट का प्रिंट आउट साथ रखना होता है या फिर वे मोबाइल में उसे डाउनलोड करना पड़ता है। लेकिन अब इस समस्या का समाधान जल्द होगा। जल्द ही ई मित्रा कियोस्क पर हाथ में बांधने वाले इम्यूनो बैंड मिलेंगे, जिस पर बार कोड स्कैन होने के साथ वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट की जानकारी भी होगी। राजस्थान सरकार के सूचना प्रौद्योगिकी और संचार विभाग ने इस नई सर्विस की शुरुआत की है।
जोधपुर कमिश्नरेट की पुलिस ने डोडा तस्करी के आरोप में एक कांस्टेबल को गिरफ्तार किया है। बोरानाडा एसीपी जयप्रकाश अटल के नेतृत्व में कुड़ी भक्तासनी पुलिस ने कार्रवाई की है। पुलिस ने कांस्टेबल हरि बिश्नोई को गिरफ्तार कर उसकी कार से 23 किलो डोडा पोस्त जब्त किया है। हरि बिश्नोई चेतक का ड्राइवर रह चुका था तो उसे सभी पुलिसकर्मी जानते थे। वो वर्तमान में पुलिस लाइन में पदस्थापित था। बीकानेर के लूणकरणसर में एक सरकारी स्कूल में बच्चों के मिड डे मील के लिए रखा हुआ गेहूं और चावल चोरी हो गया। चोर यहां से 50-50 किलो के कट्टे उठाकर ले गए, जिस पर स्कूल प्रिंसिपल ने पुलिस थाने में एफआईआर दर्ज कराई है। लूणकरणसर के उछंग देसर गांव में स्थित राजकीय प्राथमिक स्कूल में बच्चों के मिड डे मील के लिए गेहूं और चावल एक कमरे में रखे हुए थे। यहाँ पर इक्कीस जनवरी तक सारा सामान पड़ा था, लेकिन इसके बाद से यहाँ सामान नहीं मिला। जिस कमरे में सामान रखा था वहां से गेहूं की तीन बोरी और चावल की चार बोरी गायब है। जोधपुर के सांगरिया स्थित एक गत्ता फैक्ट्री में देर रात आग लग गई। इस फैक्ट्री के पास दो फैक्ट्रियां होने से आग तीनों फैक्ट्रियों में फैल गई। मौके पर कई दमकल वाहन पहुंची। कई घंटों की मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया जा सका। फैक्ट्री में गत्ते और कागज के बड़े बड़े रोल होने से आग भीषण हो गई। बीकानेर में कोरोना रोगियों की संख्या में आ रही कमी के बावजूद कोविड लक्षण वाले बुखार पीड़ितों की संख्या में कोई कमी नहीं है। शहर की डिस्पेंसरी में रैपिड टेस्ट किए जा रहे हैं, जिसमें पॉजिटिव होने के बाद भी रोगी को सूचना नहीं हो रही है। हालांकि हेल्थ डिपार्टमेंट का कहना है कि रैपिड टेस्ट भी न सिर्फ गिनती में आ रहे हैं, बल्कि पॉजिटिव को सूचना भी दी जा रही है। उधर सोमवार सुबह की रिपोर्ट में सिर्फ बहत्तर पॉजिटिव आए हैं। सौ से कम पॉजिटिव की ये संख्या पिछले बीस दिन में पहली बार आई है। हालांकि शाम तक इस संख्या में बढ़ोतरी होना तय है। कोविड नाइन्टीन की वजह से एयरलाइंस कंपनी स्पाइस जेट को आखिर अपनी जोधपुर बेंगलुरु उड़ान रोकनी पड़ गई। यात्री भार नहीं मिलने की वजह से कंपनी ने 27 मार्च तक इसे बंद करने की बात कही है। वैसे जोधपुर एयरपोर्ट पर प्रतिदिन तीन से चार फ्लाइट्स रद्द हो रही है। इसमें सर्वाधिक इंडिगो एयरलाइंस कंपनी की है। उनतीस जनवरी को राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की ओर से फायरमैन भर्ती परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। छह सौ उनतीस पदों के लिए भर्ती परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। अभ्यर्थी जैकेट, ब्लेजर, कोट, मफलर और टाई पहनकर परीक्षा नहीं दे पाएंगे। पुरुष अभ्यर्थी परीक्षा के दौरान बिना जेब वाला स्वेटर और शर्ट पहनकर ही परीक्षा दे पाएंगे। वहीं महिला अभ्यर्थी मफलर, शॉल और हैट पहनकर परीक्षा नहीं दे पाएंगे। अभ्यर्थियों को कड़ाके की ठंड का सामना करते हुए परीक्षा देनी होगी। राजस्थान अधिवक्ता कल्याण कोष की न्यासी समिति की बैठक बार काउंसिल ऑफ राजस्थान के कार्यालय में राजेश पंवार की अध्यक्षता में संपन्न हुई। बैठक में पचपन अधिवक्ताओं के मृत्यु दावों का निस्तारण कर उनके आश्रितों को एक करोड़ बासठ लाख बावन हजार रुपये एवं बीमारी दावों में इकसठ अधिवक्ताओं को सैंतीस लाख इक्यानवे हजार रुपये के भुगतान की स्वीकृति प्रदान की गई।
कोटा संभाग में भोले भाले लोगों को रकम डबल करने का झांसा देकर 200 करोड़ से ज़्यादा की ठगी करने वाले अपेक्षा ग्रुप चिटफंड कंपनी के 38 डायरेक्टर्स को चार जिलों की पुलिस तलाश कर रही है। पुलिस लगातार छापेमारी अभियान जारी रखे हुए है। अभी तक महज दो डायरेक्टर पुलिस के हत्थे चढ़े हैं, जबकि 36 अन्य डायरेक्टर फरार हैं। बताया जा रहा है कि हाड़ौती के इतिहास की ये अब तक की सबसे बड़ी ठगी है। जानकारी के अनुसार अपेक्षा ग्रुप के करीब साढ़े तीन हजार ग्राहक हैं, जिनसे करीब 150 से 200 करोड़ रुपए की ठगी हुई है। अब जोधपुर रेल मंडल पर इलेक्ट्रिक रेल जल्द ही पटरियों पर दौड़ने वाली है। इसके लिए जोधपुर लूनी मारवाड़ जंक्शन खंड पर रेल विद्युतीकरण का कार्य तेजी से करवाया जा रहा है और अगर सब कुछ ठीक रहा तो 2024 तक जोधपुर मंडल की सभी गाड़ियां इलेक्ट्रिक इंजन से संचालित की जाएंगी। मंडल रेल प्रबंधक गीतिका पांडे ने रेल विद्युतीकरण कार्यों का निरीक्षण किया तथा इसे तय सीमा में पूरा करने का निर्देश दिया। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।